हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे नाम कैसे कैसे। बच्चों, पिछले पार्ट में आपने पढ़ा कि संसार में सभी का कोई ना कोई नाम होता है। यदि आप अपने आसपास देखेंगे तो जानेंगे कि नाम किस किस तरह दिए जाते हैं। जैसे कि एक चित्र हमारे सामने है, चित्र के माध्यम से समझते हैं। लड़कों के नाम, जैसे लड़कों के नाम हो सकते हैं रजत, राजन, आकाश, अमन, राहुल, रोहन, कुछ भी हो सकता है। और लड़कियों के नाम, लड़कियों के नाम भी कुछ भी हो सकते हैं, जैसे सुमन, रजनी, मेघा, काजल, अंजलि, रजनी आदि सभी। और तीसरा है हमारे सामने चित्र, ये किसी वस्तु का चित्र है, तो वस्तुओं के नाम भी हो सकते हैं कुछ, जैसे किताब, टीवी, खिलौना, मेज, न्यूज़पेपर, ये सब वस्तुएं हैं। और चौथे चित्र द्वारा बताते हैं कि पशुओं के नाम भी हो सकते हैं, जैसे गाय, बकरी, हाथी, घोड़ा होते हैं ना, आपने तो सुना होगा। आगे है पक्षियों के नाम भी होते हैं, जैसे कि उदाहरण के लिए चिड़िया, तोता, मोर, मैना आदि बहुत सारे होते हैं पक्षी। और इमारतों के भी नाम होते हैं, होते हैं ना, जैसे कि ताजमहल, कुतुब मीनार, लाल किला, चार मीनार आदि। ये कुछ उदाहरण दिए हमने। और शहरों के भी नाम होते हैं, जैसे शहरों के नाम दिल्ली, आगरा, मुंबई, मेरठ, यूपी, पंजाब, हरियाणा, इस तरह और भी शहर होते हैं। और नदियों के भी नाम होते हैं, जैसे नदियों के नाम हैं गंगा, यमुना, गोदावरी, सरस्वती, अलकनंदा। तो इस तरह कई नदियों के नाम होते हैं। और देशों के भी नाम होते हैं, जैसे भारत, पाकिस्तान, चीन, जापान, अमेरिका और श्रीलंका आदि। इस तरह और भी कई देश हैं, बहुत सारे देश हैं। और पेड़ों के नाम भी होते हैं, जैसे पीपल, नीम, बरगद, आम, इस तरह पेड़ों के नाम भी कई होते हैं। और त्योहारों के नाम वो भी तो सुने होंगे आपने। त्योहारों के नाम जैसे होली, दिवाली, दशहरा, क्रिसमस और भी अन्य त्यौहार। हमारे जीवन में तो त्योहारों का मेला ही लगा रहता है, तो बहुत सारे त्यौहार आते हैं। और बच्चों, भावों के नाम भी होते हैं।
यानी हमारी फीलिंग्स, जैसे सुख, दुख, बुढ़ापा, बचपन, गरीबी, इस तरह ये क्या है? भावों के नाम है। और दिनों के नाम वो तो आप जानते ही होंगे। दिनों के नाम सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, ये तो आपने पढ़ा ही होगा। और महीनों के नाम भी आप जानते होंगे, जैसे कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये आपने सारे पढ़े होंगे और आपको आते भी होंगे। तो ये क्या थे? नाम। हर किसी का नाम होता है। तो ध्यान देने योग्य बात इसमें यह है कि दुनिया में सभी चीज़ों का कोई ना कोई नाम ज़रूर होता है। नाम तरह तरह के होते हैं, जैसे लड़कों के नाम, लड़कियों के नाम, पशु पक्षियों के नाम, शहरों इमारतों के नाम, पेड़ों के, देशों के, दिनों महीनों के नाम, त्योहारों के तथा मन के भावों के नाम। अर्थात नाम के बिना संसार में कुछ भी नहीं है। हर किसी का, छोटी से लेकर बड़ी वस्तु का, हर किसी का कोई ना कोई नाम है, तभी हम उसे पुकारते हैं और उन्हें जानते हैं। नाम नहीं होगा तो हम उस चीज़ से अनजान रह जाएंगे, इसलिए नाम ज़रूर होता है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप समझ गए होंगे कि कैसे हर किसी का नाम होता है और उसी के ज़रिए उसकी पहचान होती है। अब आप भी इसका अभ्यास कार्य स्वयं कीजिए।